इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के डेट एंड टाइम फंक्शन में EOMONTH फंक्शन इसके बारे में जानेंगे, ISOWEEKNUM फंक्शन इसके बारे में जानेंगे और weekday फंक्शन इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे EOMONTH फंक्शन इसके बारे में जानेंगे। तो EOMONTH फंक्शन का मतलब होता है end of the month. EOMONTH function में हम क्या करते हैं, जैसे ये हमारे पास डेट दी गई है और यहाँ पे ये मंथ लिखे हुए हैं कि इस डेट के ये तीन महीने के बाद आगे end of the month, month के एंड में कौन सा दिन होगा, तो वो यहाँ पे हम EOMONTH फंक्शन के जरिए निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे ई ओ, जैसे EOMONTH ये नीचे आ गया। यहाँ पे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये दिया हुआ स्टार्ट डेट, तो स्टार्ट डेट यहाँ पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट डेट के बाद यहाँ पे कोमा लगा हुआ है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिए गया है मंथ्स कि इस डेट के तीन महीने के बाद यहाँ पे महीने का जो लास्ट डे आएगा वो कौन सा आएगा, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा बी थ्री। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट बंद की एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो डेट है इस डेट के तीन महीने के बाद ये मंथ आएगा और ये मंथ जो है इसका जो लास्ट डे आएगा ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे आएगा। इसके बाद ये जो डेट है इसके तीन महीने पहले यहाँ पे माइनस थ्री लिखा हुआ है, तो तीन महीने पहले कौन सा यहाँ पे मंथ का लास्ट डे आएगा, तो ऊपर यहाँ पे हम क्लिक करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने फार्मूला यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग करेंगे, ये ड्रैग किया तो ड्रैग करने के बाद ये देखो ये जो यहाँ पे डेट दी गई है इसके तीन महीने पहले, तो यहाँ पे थर्टी अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी यह महीने का जो लास्ट डे है वो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे अगली ये यहाँ पे डेट दी गई है, तो डेट इस डेट के ये फाइव मंथ्स के बाद ये जो महीना आएगा उसका लास्ट डे जो है यहाँ पे थर्टीथ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से अगर महीने का जो लास्ट डे अगर हमने निकालना है तो हम EOMONTH के ज़रिए इसको निकाल सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे ISOWEEKNUM फंक्शन और weekday फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे हम ISOWEEKNUM फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो ये जो यहाँ पे डेट लिखी हुई है इसका जो वीक नंबर है वो कौन सा यहाँ पे चला हुआ है, इसको देखने के लिए हम यहाँ पे ISOWEEKNUM फंक्शन का यूज़ करेंगे। तो इसको यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद इक्वल टू लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे आईएसओ, ये देखो नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया डेट, ये देखो डेट लिखा हुआ है, तो डेट कौन सी है यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये डेट है, इसका हमने यहाँ पे वीक नंबर ये चेक करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो वीक चला हुआ है ये यहाँ पे ट्वेंटी नंबर वाला यहाँ पे वीक चला हुआ है। अब ये सभी का देखना चाहते हैं तो इसी फार्मूले को हम यहाँ पे नीचे ड्रैग कर देंगे। ड्रैग करने के बाद ये देखो इस डेट को यही चला हुआ है वीक नंबर, और यहाँ पे ये फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे ये जो वीक है ये फर्स्ट है तो यहाँ पे फर्स्ट आ गया। इसके बाद यहाँ पे ये जो लास्ट डेट यहाँ पे लिखी हुई है थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी, तो ये जो वीक नंबर है यहाँ पे फिफ्टी थ्री है, ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम आईएसओ वीक नंबर के ज़रिए यहाँ पे वीक नंबर निकाल सकते हैं कि इस डेट को कौन सा वीक नंबर है। इसके बाद हम अगले फंक्शन को करेंगे weekday फंक्शन। तो weekday फंक्शन में हम क्या करते हैं, जैसे ये हमारे पास डेट दी गई है, इस डेट का हम यहाँ पे weekday जानेंगे कि कौन सा weekday नंबर यहाँ पे आएगा। तो इसको निकालने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे weekday, ये देखो weekday ये नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे दिए गए सीरियल नंबर, तो जो सीरियल नंबर है ये ये है जो डेट हमने यहाँ पे लिखी हुई है, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। इसके बाद यहाँ पे कोमा, कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे रिटर्न टाइप, तो यहाँ पे ये देखो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे संडे आता है। तो ये अगर हम संडे से इसको देखना चाहते हैं कि संडे के बाद यहाँ पे कौन सा weekday नंबर यहाँ पे आएगा, तो हम यहाँ पे संडे को लेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक किया, ये वन यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम इसको बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद की। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये weekday जो आएगा यहाँ पे थ्री आएगा। ये इस डेट का जो weekday यहाँ पे आ गया थ्री आ गया। तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो डेट है कैलेंडर को ओपन करेंगे। ये कैलेंडर ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे ये जो मंथ है इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। तो ये देखो ये मंथ हमने यहाँ पे ओपन किया, ये मंथ यहाँ पे आ गया। मंथ आने के बाद यहाँ पे ट्वेल्व यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ट्वेल्व देखेंगे तो ये देखो संडे के बाद यहाँ पे ये संडे है, संडे टेन को आ रहा है। इसके बाद ये देखो टेन वन, ये इलेवन टू, इसके बाद ये ट्वेल्व थ्री, तो यहाँ पे ये थ्री आ गया।
तो ये जो weekday है इसका यहाँ पे थ्री है। ये देखो संडे के बाद ये संडे वन टू और ये ट्वेल्व यहाँ पे थ्री आ गया। इसके बाद अगला देखना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे ड्रैग करेंगे। इसके बाद आगे यहाँ पे डेट दी गई है थर्टीन, तो इसका जो weekday यहाँ पे देखना चाहते हैं ये फोर है। इसको देखने के लिए हम यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करेंगे, ये मई महीना इसको निकालेंगे तो यहाँ पे ये मई ये आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ये देखो फोर यहाँ पे आ रहा है, ये थर्टीन को, तो ये थर्टीन देखेंगे हम तो ये देखो संडे, ये संडे से हमने इसको काउंट किया हुआ है, तो ये संडे यहाँ पे वन, ये टू, इलेवन टू, ये ट्वेल्व थ्री, ये थर्टीन, यहाँ पे फोर आएगा, तो ये यहाँ पे फोर आ गया। तो इसके बाद यहाँ पे हम अगली डेट को देखेंगे, जैसे ये फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पे दिए गया है, तो यहाँ पे ये फोर आ रहा है, तो इसको देखने के लिए हम फिर कैलेंडर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जनवरी इसको यहाँ पे ओपन करेंगे। ये जनवरी यहाँ पे आ गया। आने के बाद ये देखो ये वेडनेसडे यहाँ पे फर्स्ट को आ रहा है, तो यहाँ पे ये संडे से हमने काउंट किया हुआ है, तो यहाँ पे ये फोर शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे ये अगली डेट यहाँ पे दी गई है, इसका हम यहाँ पे weekday देखेंगे तो यहाँ पे ये फाइव है, तो इसको देखने के लिए फिर हम यहाँ पे कैलेंडर को ओपन करेंगे और यहाँ से हम इसको दिसंबर यहाँ पे आ गया। दिसंबर आने के बाद ये जो थर्टी फर्स्ट है तो इसको चेक करेंगे, तो इसको चेक करने के लिए ये देखो यहाँ पे ये है डेट, तो ये जो है हम संडे से काउंट करेंगे, तो संडे ये है ट्वेंटी सेवन को यहाँ पे संडे है, तो ये ट्वेंटी सेवन वन, इसके बाद ये टू, इसके बाद ये थ्री, इसके बाद फोर और इसके बाद ये थर्टी फर्स्ट को ये फाइव यहाँ पे आया हुआ है, तो ये देखो यहाँ पे फाइव आ गया। तो इस तरह से weekday फंक्शन के ज़रिए हम यहाँ पे weekday निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने EOMONTH function के बारे में, ISOWEEKNUM function के बारे में और weekday फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।